तो बच्चों तो आज हम कक्षा पाँच के एक नया पाठ पढ़ेंगे, जिसका नाम है कदब का पेड़। ये एक कविता है, जिसके कवि का नाम है सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है? तो इस कविता में एक छोटा सा बच्चा होता है जो अपने माँ से ख्वाहिशें करता है, ठीक है? इसका वर्णन किया गया है, ठीक है? एक नन्हा बच्चा अपनी माँ से कहता है, ये कदब का पेड़ अगर माँ होता यमुना तेरे, मैं भी उस पर बैठ कन्हैया बनता धीरे धीरे। ले देती यदि मुझे बांसुरी तुम दो पैसे वाली, किसी तरह नीचे हो जाती ये कदब की डाली। ठीक है? तो बच्चा जो है वो अपनी माँ से कहता है कि अगर ये कदब का पेड़ जो है वो यमुना के किनारे होते तो मैं इस पर बैठकर कन्हैया की तरह बांसुरी बजाते, ठीक है? अगर आप मुझे बांसुरी कहीं से लेके दोगे, ठीक है, किसी तरह नीचे हो जाती ये कदब की डाली, ठीक है? तुम्हें नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता, उस नीचे डाली से अम्मा ऊँचे पर चढ़ जाता। वहीं बैठ फिर बड़े मज़े से मैं बंसुरी बजाता, अम्मा अम्मा कहे बंसी के स्वर में तुम्हें बुलाता, ठीक है? तो बच्चा अपने माँ से कह रहा है कि तुम्हें कुछ नहीं बताता और मैं चुपके से कदब के पेड़ के ऊपर जाकर वहीं बैठ के बांसुरी बंसी के स्वर में अम्मा अम्मा कहकर तुम्हें बुलाता, ठीक है? सुन मेरे बंसी को माँ तुम इतनी खुश हो जाती, मुझे देखने काम छोड़कर बाहर तक तुम आती। तुमको आता देख बांसुरी रख में चुप हो जाता, पत्तों में छिपकर धीरे से फिर बांसुरी बजाता। ठीक है तो बच्चा अपने माँ से कह रहा है कि मेरे बंसी सुनकर माँ इतनी खुश हो जाती, मुझे देखने में सारा काम छोड़कर बाहर दौड़ी आती। माँ तुमको आता देख बांसुरी रखकर मैं चुप हो जाता और पत्तों से छिपकर धीरे धीरे बांसुरी बजाता। गुस्सा होकर मुझे डांटती, कहती नीचे आजा, पर जब मैं ना उतरता हंसकर कहती मुन्ना राजा, नीचे उतरो मेरे भैया, तुम्हें मिठाई दूँगी, नए खिलौने, मक्खन मिश्री, दूध मलाई दूँगी। तो ठीक है, माँ जो है वो गुस्से में आके बच्चे को डांटती है, ठीक है, कहती है नीचे आ जाओ, ठीक है।
पर जब बच्चा नी, नीचे नहीं उतरता है तो माँ जो है वो हंसकर बच्चे को मनाता है, ठीक है, उसको नीचे उतरने के लिए मनाता है। तो उसको कहता है, मुन्ना राजा, नीचे उतरो मेरे भैया, ठीक है, तुम्हें मैं मिठाई दूँगी, नए खिलौने दूँगी, मक्खन मिश्री दूँगी और दूध मलाई दूँगी, तू बस नीचे उतर जा, ठीक है। माँ हंसकर सबसे, मैं हंसकर सबसे ऊपर की टहनी पर चढ़ जाता, एक बार कहे माँ पत्तों में वहीं कहीं छुप जाता। बहुत बुलाने पर भी माँ जब मैंने उतर कर आता, बहुत बुलाने पर माँ जब मैं ना उतर कर आता, तब माँ माँ का हृदय तुम्हारा बहुत विकल हो जाता, ठीक है। तो बच्चा जो है वो माँ डांटता है, प्यार से उसे नीचे उतारने के लिए मनाता है, पर फिर भी बच्चा जो है वो हंसकर ऊपर की टहनी पर चढ़ जाता है, ठीक है। फिर माँ कह के पुकारता है, फिर कहीं पे छुप जाता है, ठीक है। बहुत बुलाने पर जब बच्चा जो है वो नहीं, नीचे नहीं उतरता है तो माँ का जो हृदय मतलब दिल, ठीक है, माँ उदास हो जाती है। विकल्प मतलब बेचैन हो जाना या फिर दुखी हो जाना, ठीक है। तो माँ जो है वो बहुत बुलाने पर बच्चा नीचे नहीं उतरता तो माँ जो है वो दुखी हो जाती है, ठीक है। तुम आंचल पसर कर अम्मा वही पेड़ के नीचे ईश्वर से कुछ विनती करती, बेटी आँखें मीचे। तुम्हें ध्यान में लगा देख मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आंचल के नीचे छिप जाता, ठीक है। ठीक है, तो बच्चा कहता है कि जब माँ जो है वो अपना आंचल फैलाकर वही पेड़ के नीचे ईश्वर से कुछ विनती करता है, ईश्वर से कुछ प्रार्थना करता है, ठीक है, अपने आँखें नीचे करके, ठीक है। तब बच्चा जो है माँ को देख, ठीक है, माँ को उदास देख वो पेड़ से नीचे धीरे धीरे उतर के आते हैं और उस माँ का जो फैला हुआ आंचल होता है उसके नीचे छिप जाता है, ठीक है। जैसे कि ये है, माँ जो है वो इसने अपना आंचल जो है वो फैलाया हुआ है, ठीक है। तुम घबराकर आँखें खोलती फिर भी खुश हो जाती जब अपने मुन्ना राजा को गोदी में ही पाते। इसी तरह कुछ खिला करते हम तुम धीरे धीरे, माँ कदब का पेड़ अगर ये होता यमुना तेरे, ठीक है। तुम घबराकर आँखें खोलती, फिर भी खुश हो जाती, ठीक है। तो माँ घबराकर अपने आँखें खोलती है, बट फिर भी क्या हो जाती है? माँ जो है वो खुश हो जाती है, क्योंकि जो उसका मुन्ना राजा है, जो उसका बच्चा जो है वो उसके गोदी में होती है, ठीक है। इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे। इसी तरह माँ और बच्चा जो है वो रोज कुछ ना कुछ खेला करते थे, ठीक है। माँ कदब का पेड़ अगर ये होता यमुना तेरे, ठीक है। तो इसके साथ पाठ जो है वो यहाँ पे समाप्त होते हैं, ठीक है। अगर इस पाठ में आपको कुछ समझ में नहीं आया है या कहीं पे कुछ वर्ड जो है वो डिफिकल्ट है तो मुझे मैसेज करना है, ठीक है।